हरियाणा की नई सरकार का फ्लोर टेस्ट आज है। सुबह 11 बजे हरियाणा विधानसभा का विशेष सत्र, नए सीएम को सदन में साबित करना होगा बहुमत। फ्लोर टेस्ट को लेकर सीएम Nayab Singh Saini का बयान भी सामने आया है। 48 विधायकों का समर्थन पत्र राज्यपाल को सौंपा है। सीएम ने कहा विधानसभा में अपना बहुमत पेश करेंगे, सीएम ने कहा। तो देखिए, नई सरकार का फ्लोर टेस्ट है आज। तो हरियाणा की राजनीति में ये बहुत बड़ा घटनाक्रम और आज नई सरकार का फ्लोर टेस्ट है। सुबह 11 बजे हरियाणा विधानसभा का विशेष सत्र है ये। नए सीएम को सदन में अपना बहुमत साबित करना होगा। फ्लोर टेस्ट को लेकर सीएम Nayab Singh Saini का ये बयान भी सामने आया है। दरअसल सीएम Nayab Singh Saini ने कहा कि 48 विधायकों का समर्थन पत्र राज्यपाल को सौंपा है और विधानसभा में अपना बहुमत भी पेश करेंगे। और खबर पर ज्यादा जानकारी लिए हुए हमारे विशेष संवाददाता रवि कालीरमन जुड़ गए हैं। रवि, आज नई सरकार का फ्लोर टेस्ट है, क्या है जानकारी?
बिल्कुल साधना, देखिए विशेष सत्र बुलाया गया है, नई सरकार का फ्लोर टेस्ट आज होना है। 11 बजे का समय रखा गया है, विशेष सत्र जब शुरू होगा और ऐसे में कहीं ना कहीं nayab saini सरकार के पास जो आंकड़े हैं वो बहुमत के आंकड़े हैं। 48 विधायकों का उनकी तरफ से दावा जो है वो पेश किया गया था, समर्थन पत्र जो है राज्यपाल को सौंपा गया था जब वो सरकार बनाने के लिए राज्यपाल से मिले थे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं नंबर्स की अगर बात की जाए तो नंबर्स भारतीय जनता पार्टी के पास पर्याप्त हैं, लेकिन फ्लोर टेस्ट कराना बहुत जो है वो जरूरी होता है। तो उसी के चलते विशेष सत्र जो है वो बुलाया गया है। 11 बजे ये विशेष सत्र जो है शुरू होगा और उसमें तमाम जो विधायक हैं वो फ्लोर टेस्ट करते हुए नजर आएंगे। किसके समर्थन में वो खड़े हैं ये देखने वाली बात होगी। नंबर्स की अगर बात की जाए तो 41 विधायक भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, 6 निर्दलीय विधायक हैं, एक विधायक हलोपा से हैं, सिरसा विधायक हैं, हलोपा सुप्रीमो गोपाल कांडा हैं। तो कुल मिला के 48 विधायकों का समर्थन पत्र जो है वो शामिल है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जननायक जनता पार्टी के 5 विधायक ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं जननायक जनता पार्टी के खिलाफ जाकर इस फ्लोर टेस्ट में शामिल हो सकते हैं। देखना होगा कि उनका रुख किस प्रकार से रहता है। लेकिन देखिए कल की बात की जाए तो ओथ सेरेमनी की अगर बात की जाए साधना, तो 5 विधायक ओथ सेरेमनी में पहुंचे थे। इससे पहले भी अटकलें यही लगाई जा रही थी कि जननायक जनता पार्टी अब दो फाड़ हो चुकी है, कुछ एक विधायक जो है वो सरकार के कहीं ना कहीं सरकार के साथ खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं, सरकार के लिए कहीं ना कहीं वोटिंग करने वाले हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आज का दिन काफी अहम हो जाता है। जब फ्लोर टेस्ट होगा तो इन विधायकों की नजर, इन विधायकों पे सबकी नजर जो है वो रहने वाली है कि किस प्रकार से ये अगली रणनीति तय करते हैं, किस प्रकार से तमाम जो चीजें हैं वो सदन में होती है।
बिल्कुल रवि, आपने जानकारी दी कि विधानसभा में अपना बहुमत जो है वो आज पेश किया जाएगा। 11 बजे सत्र की शुरुआत हो जाएगी। रवि, और क्या कुछ आप जानकारी दे पाएंगे सत्र को लेकर?
बिल्कुल साधना, देखिए सत्र से पहले विधायक दल की बैठक है और उस विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री nayab saini समेत तमाम जो विधायक है वो मौजूद रहने वाले हैं। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी इस बैठक में रहने वाले हैं। मुख्यमंत्री nayab saini के अध्यक्षता में ये बैठक होने वाली है और बैठक में तमाम विधायकों को समझाया जाएगा कि किस प्रकार से फ्लोर टेस्ट में आपको वोट कास्ट करना है, किस प्रकार से आपको सरकार का समर्थन करना है। और कहीं ना कहीं जब भी कोई सत्र होता है, चाहे विशेष सत्र की बात करें चाहे आम सत्र की बात करें, इस प्रकार की विधायक दल की जो बैठक होती है सत्ता पक्ष हमेशा करता है और उस बैठक में कहीं ना कहीं तमाम विधायकों को जो है बताया जाता है कि किस प्रकार से आज का सत्र चलेगा और किस प्रकार से आपकी भूमिका रहने वाली है। तो उसको लेकर कहीं ना कहीं यह विधायक दल की बैठक बुलाई गई है। लेकिन सबसे बड़ी चीज साधना इस फ्लोर टेस्ट के दौरान ये देखने वाली होगी कि जननायक जनता पार्टी एक तरफ तो उनकी एक रैली है, हिसार में बड़ी रैली का आयोजन जननायक जनता पार्टी करने वाली है, वहीं दूसरी तरफ सरकार अपना फ्लोर टेस्ट कर रही है।
बिल्कुल।
तो जननायक जनता पार्टी किस प्रकार से इस फ्लोर टेस्ट में हिस्सा लेती है वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि देखिए 5 विधायक उनके छिटक चुके हैं। बात करें रामकरण काला, अमरजीत ढांडा, नैना चौटाला, दुष्यंत चौटाला, ये 5 जो विधायक हैं, अमरजीत ढांडा, ये 5 जो विधायक हैं ये कहीं ना कहीं दुष्यंत चौटाला के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा जो 5 विधायक हैं, दादा गौतम की अगर बात करें, रामनिवास सुरजाखेड़ा की बात करें, ईश्वर सिंह की बात करें, या फिर कहीं ना कहीं जिस प्रकार से देवेंद्र बबली मुखर रहे हैं, तो इस प्रकार से तमाम जो 5 विधायक हैं ये कहीं ना कहीं सरकार में होते हुए भी जननायक जनता पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करते रहते थे और ऐसे में कहीं ना कहीं इन पर सबकी निगाहें टिकी रहेंगी किस प्रकार से ये आज के सदन का हिस्सा बनते हैं, आज के इस सेशन का हिस्सा बनते हैं, किस प्रकार से इनकी रणनीति रहती है, किस प्रकार से ये वोट कास्ट करते हैं। और कहीं ना कहीं सरकार को बहुमत साबित करने के लिए जो आंकड़े चाहिए, आंकड़े सरकार के पास हैं। मैंने पहले भी बताया कि 41 जो विधायक हैं वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, 90 विधायकों की विधानसभा है, 41 भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, 6 निर्दलीय हैं, एक हलोपा से गोपाल कांडा हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो कांग्रेस के पास 30 विधायक हैं, जननायक जनता पार्टी के पास 10 विधायक हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक विधायक इनेलो से है और एक विधायक निर्दलीय विधायक जिसकी हम बात कर रहे हैं बलराज कुंडू, जो महम से निर्दलीय विधायक हैं, वो कहीं ना कहीं सरकार के खिलाफ खड़े होते हुए नजर आए हैं पिछले दिनों में।
बिल्कुल।
जितनी भी, हालांकि सरकार जब बनी थी उनका भी समर्थन सरकार को था, लेकिन उसके बाद जो है वो नाराज नजर आए और कहीं ना कहीं सरकार के साथ सवाल जवाब करते हुए नजर आए, उनको कटघरे में खड़े करते हुए नजर आए। अब किस प्रकार से पूरी रणनीति रहती है, किस प्रकार से तमाम विधायक वोट कास्ट करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। जी।
बिल्कुल रवि, आप जानकारी दे रहे थे, बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए और बने रहने के लिए। तो देखिए, फ्लोर टेस्ट को लेकर आज जो बयान है वो भी सामने आया है कि 48 विधायकों का समर्थन जो है वो राज्यपाल को सौंपा गया है। इस बीच क्योंकि अब ऐसे में फ्लोर टेस्ट है, नई सरकार का ये फ्लोर टेस्ट होगा और इसमें सरकार को अपना बहुमत जो है वो साबित करना होगा। और खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे पॉलिटिकल एडिटर अमित भी जुड़ गए हैं। अमित, देखिए नई सरकार का आज फ्लोर टेस्ट है, 11 बजे से सत्र की शुरुआत है। अमित।
जी बिल्कुल साधना, सबसे महत्वपूर्ण है कि कल ही nayab singh saini ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है और उसके बाद आज के दिन उनके लिए एक तरह से फ्लोर टेस्ट परीक्षा ही होती है अपना बहुमत साबित करने की। तो nayab singh saini आज अपनी पहली परीक्षा हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में दे रहे हैं विधानसभा में।
बिल्कुल।
विशेष सत्र बुलाया गया है, उसमें फ्लोर टेस्ट होगा। हालांकि जैसा कि अभी हमारे विशेष संवाददाता रवि कालीरमन बता रहे थे कि सरकार को कोई दिक्कत भी नहीं है, nayab singh saini को कोई मुश्किल नहीं है अपना फ्लोर टेस्ट पास करने में, यानी इस परीक्षा को पास करने के लिए nayab singh saini के पास पर्याप्त आंकड़े हैं, पर्याप्त पास होने के लिए नंबर हैं, क्योंकि 41 तो खुद भाजपा के ही हैं और 6 निर्दलीय उनके साथ डटे हुए हैं और साथ साथ हरियाणा लोकहित पार्टी के प्रमुख और पूर्व गृह राज्य मंत्री सिरसा विधायक गोपाल कांडा भी वहां उनके साथ खड़े हर समय मौजूद रहे हैं। तो ऐसे में उनके पास संख्या बल के हिसाब से पर्याप्त संख्या है, 46 चाहिए विधायक और इस टेस्ट को पास करने के लिए, और उनके पास उनसे ज्यादा संख्या बल है। तो ऐसे में यह भी कहा जा सकता है।
बिल्कुल।
और दूसरी जो नजर सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यही है कि जेजेपी के साथ कल गठबंधन टूटा है, तो ऐसे में उनके जो विधायक हैं उनका मनोबल भी टूटा पहले से ही पड़ा था। दुष्यंत को लेकर उनकी नाराजगी थी और वे समय समय पर वो नाराजगी जाहिर करते थे। तो आज उस नाराजगी को लेकर वो क्या एक्शन लेते हैं उन पर विशेष रूप से जो है सारे हरियाणा की इसलिए नजर भी रहेगी कि वो जो विधायक हैं, चाहे देवेंद्र बबली की बात करें या जो जोगीराम सिहाग है उनकी बात करें, रामनिवास सुरजाखेड़ा की बात करें या फिर रामकुमार गौतम की बात करें, इनकी ओर से क्या कदम उठाया जाता है इस पर जरूर नजर रहेगी। क्या वो अगली अपनी राजनीतिक पारी को सुरक्षित करने के लिए भारतीय जनता पार्टी से किस रूप में जुड़ते हैं, तो ऐसे में उन्हें दल बदल का भी देखिए ध्यान रखना ही होगा।
बिल्कुल। हाँ।
और आज हिसार में देखिए अजय सिंह चौटाला के जन्मदिन के ऊपर एक कोई रैली भी रखी गई है, तो उसमें क्या कुछ घोषणाएं जेजेपी की तरफ से की जाती है और क्या तर्क दिए जाते हैं, किस वजह से उन्हें जो है इस प्रकार से गठबंधन उनके साथ टूटा, उसके बारे में क्या कहते हैं, ऐसी तमाम आज का दिन भी राजनीति के लिहाज से महत्वपूर्ण था, कल का दिन महत्वपूर्ण रहा और पूरे दिन जो है पूरे देश की निगाहें हरियाणा में जो घटनाक्रम हुआ उस पर लगी रही। और आज निश्चित रूप से फ्लोर टेस्ट को लेकर भी सियासी गलियारों में नजर बनी रहेगी कि आखिरकार क्या कितने आंकड़े वहां दिखा पाते हैं nayab singh saini और इस परीक्षा को पास करते हैं। उससे पहले भी अपने विधायकों के साथ भी बैठक करें। और एक और भी जानकारी साधना मिल रही है कि nayab singh saini मुख्यमंत्री बनने के बाद आज कार्यकर्ताओं से भी मिल रहे हैं, यानी कि वे अपने जो वहां चंडीगढ़ में ही 2 बजे से 4 बजे तक का टाइम रखा गया है कार्यकर्ताओं से मुलाकात का।
बिल्कुल।
तो nayab singh saini की मुख्यमंत्री बनने के बाद कार्यकर्ताओं से आज मुलाकात भी होनी है फ्लोर टेस्ट को पास करने के बाद। जी साधना।
बिल्कुल अमित, आप बने रहिए, मैं लौटूंगी आपके पास, जानकारी हम आपसे आगे भी लेंगे।
अपने कर्तव्यों मैं नायब सिंह ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना मैं सब प्रकार के लोगों के प्रति संविधान के और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं नायब सिंह ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्था को छोड़कर जबकि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के उचित निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, अन्य अवस्था में मैं प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की।